तो भाई लोग, इस फिल्म को मैं कल सुबह देख के शाम तक वीडियो बनाने का सोच रहा था, लेकिन मेरे थिएटर वाले ने इस प्लान के ऊपर पूरे का पूरा पानी फेर दिया। क्यों? क्योंकि इस भाई साहब ने ये फिल्म थिएटर में लगाई ही नहीं। यहाँ के थिएटर में एक मराठी फिल्म लगी हुई है जिसका नाम है नवरा माझा नवसाचा टू, मराठी फिल्म है। और हाँ, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मराठी फिल्म मत लगाओ, लेकिन हर बार ये क्या करता है कि दो फिल्में लगाता है और उनको उनके टाइमिंग स्केड्यूल कर लेता है कि हाँ बारह बजे ये लगेगी, तीन बजे ये लगेगी। लेकिन इस बार उसने एक ही फिल्म लगाई और दूसरी फिल्म को टाटा बाय बाय कर दिया। लेकिन मैं जेन्युइनली कह रहा हूँ, मेरी बहुत इच्छा थी yudhra देखने की, क्योंकि इसका जो ट्रेलर देखा था मैंने, मेरा रिएक्शन भी है पड़ा हुआ है चैनल पे, नहीं देखा है तो देख लेना। मुझे बहुत पसंद आया था ट्रेलर। मैं उसके वायलेंस के लिए, उसके एक्शन के लिए इस फिल्म को देखना चाहता था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। लेकिन अब जब मैंने ये फिल्म देख ली है तो मैं ये सोच रहा हूँ कि मैं इस फिल्म के लिए एक्साइटेड क्यों था, मैंने ये फिल्म क्यों देखी। ऑब्वियसली जिस किसी ने भी इसका ट्रेलर देखा होगा, मजाक नहीं, ट्रेलर बहुत ही बवाल था। ऐसा लग रहा था कि ये अलग लेवल की फिल्म होगी। इस फिल्म को ट्रेलर देख के किल के लेवल का भी गिना जा रहा था, लेकिन अगर आप लोग फिल्म देखोगे तो फिल्म में भाई साहब कुछ भी नहीं है। मतलब हाँ, मैं थोड़ा सा इलेबरेट कर देता हूँ कि अगर आप लोग इस फिल्म को सिर्फ और सिर्फ एक्शन के लिए देखना चाहते हो तो एक्शन आप लोगों को जैसा चाहिए, जो आप लोग एक्सपेक्ट कर रहे हो, वो सारी चीजें आप लोगों को इस फिल्म में देखने को मिलेंगी। यानी कि इस फिल्म का एक्शन आप लोगों को बिल्कुल भी डिसअपॉइंट नहीं करेगा। लेकिन उस एक्शन को अगर छोड़ दिया जाता है, फिल्म की स्टोरी को देखा जाता है, फिल्म की सिनेमाटोग्राफी को देखा जाता है, तो वो उतना अच्छा नहीं है। घिसा पिटा वही पुराना आइडिया है जो हम लोगों ने हर बॉलीवुड की फिल्म में देखा है। माँ बाप मर जाते हैं तो बेटा उनका बदला लेने के लिए निकलता है, तो हाँ वही घिसी पिटी स्टोरी है। मैं सच कह रहा हूँ, इंटरवल से पहले या फिर इंटरवल के बाद उसी बीच में एक सीन आता है, इमोशनल सीन आता है। उस सीन के बाद जो हमें कुछ दिखाया गया है उसे देखने के बाद मैं जेन्युइनली कंफ्यूज हो गया था कि मैं उस इमोशनल सीन को देख के इमोशनल हूँ या फिर उसके बाद जो चल रहा है, यानी कि एक गाना चल रहा है, उस रोमांटिक गाने को देख के मैं हॉर्नी फील करूं। यानी सच कह रहा हूँ, वो गाना इतनी वियर्ड प्लेस पे इन लोगों ने ऐड किया है कि उस इमोशनल इंपैक्ट को, जहां पे किसी की डेथ हो जाती है, उस इमोशनल इंपैक्ट को वो गाना पूरी तरीके से खा जाता है। इवन मैं ये भी कहूंगा कि इस फिल्म का जो फर्स्ट हाफ है वो इन लोगों ने थोड़ा सा स्ट्रेच किया है, जिसकी वजह से मे भी आप लोगों को लग सकता है कि ये क्या हो रहा है या फिर ये क्यों स्लो फील हो रहा है। सच कह रहा हूँ, इनके पास एक अच्छा कॉन्सेप्ट था, चाहे स्टोरी घिसी पिटी क्यों ना हो, ये एक अच्छी थ्रिलर और एक्शन फिल्म बना सकते थे। एक्चुअली एक्शन तो अच्छा था इस फिल्म का, लेकिन हाँ ओवरऑल फिल्म को अच्छा बना सकते थे, बट फेल हो गए। और मैं इस फिल्म को देखने के बाद जेन्युइनली डिसअपॉइंटेड फील कर रहा हूँ, क्योंकि इसके ट्रेलर ने मेरे दिमाग में तो एक अलग ही हाइप सेट करके रखी थी। मुझे लगा था कि इस फिल्म में हमें किल के लेवल का कुछ देखने को मिल सकता है, जो कि एक्शन वाइज है भी, लेकिन मजा नहीं आया मुझे फिर भी। वेल, अगर आप लोगों को फिर भी इस फिल्म को देखना है तो हाँ, फिल्म के एक्शन के लिए आप लोग इस फिल्म को देख सकते हो। लेकिन अगर आप लोग एक अच्छी ओवरऑल स्टोरी के साथ एक डिसेंट फिल्म देखना चाहते हो तो मैं तो इस फिल्म को रिकमेंड नहीं करूंगा। अगर देखना भी है तो ओटीटी पे भी देख सकते हो, ओटीटी पे आने के बाद। और हाँ, राघव के बारे में बात करनी रहेगी, वरना comment में बोल दोगे कि राघव के बारे में तो कुछ नहीं बोला। तो मैं तो कहूंगा कि राघव का जिस तरीके का कैरेक्टर हम लोगों ने किल इस फिल्म में देखा था, एक साइको तरीके का, एक वायलेंट तरीके का कैरेक्टर, तो हाँ वैसा ही कैरेक्टर हमें यहाँ पे भी देखने को मिलता है, लेकिन उसका रोल ज्यादा नहीं है इस फिल्म में, जितना किल में था उससे तो बहुत कम है इस फिल्म में। बट हाँ, जितना भी है अच्छा है। और रही बात सिद्धांत चतुर्वेदी की, तो हाँ उन्होंने भी अच्छा कैरेक्टर प्ले किया है इसमें, और जो भी उन्होंने एक्शन किया है, जो हमें हैंड टू हैंड कॉम्बैट और जो कोरियोग्राफी दिखाई गई है, वो भी उन्होंने बहुत अच्छी तरीके से परफॉर्म किया है। और साइको तरीके का कैरेक्टर उन्होंने बहुत अच्छी तरीके से प्ले भी किया है। लेकिन हाँ, उन्हें एक अच्छी स्क्रिप्ट नहीं मिल पाई। और रही बात फिल्म के बीजीएम की, तो बीजीएम तो मुझे ठीक ठाक सा लगा, लेकिन अगर फिल्म के गाने की बात करूँ तो जैसा कि मैंने कहा, गाने बहुत वियर्ड जगह पे प्लेस किए थे और तीन गाने हैं शायद से, और तीनों गाने मुझे उतने अच्छे नहीं लगे कि मैं उन्हें फिर से सुनूंगा या फिर थिएटर के बाहर निकलने के बाद वो गाने शायद ही आप लोगों को याद रहेंगे। तो हाँ, all and all Yudhra story wise, screen play wise बहुत ही डिसअपॉइंटिंग है, लेकिन एक्शन वाइज अगर देखोगे तो एक्शन मुझे इस फिल्म का जेन्युइनली बहुत पसंद आया। तो हाँ, इस फिल्म को लेके मेरे तो यही ओपिनियंस थे। अगर आप लोगों ने ये फिल्म देखी है तो आपको ये फिल्म कैसी लगी मुझे comment में जरूर बताना। साथ ही साथ अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज डू सब्सक्राइब. सो मिलता हूँ ऐसे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।